दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग, बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल Gott Technical. दोस्तों सिखाना मेरा काम, सीखना आपका। आज जो हमारे चैनल पर पहली बार बंदा विजिट कर रहा है भाई, वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में लगे नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबा दो, क्योंकि दोस्तों ShareChat से रिलेटेड वीडियो सिर्फ और सिर्फ मैं ही लाता रहता हूँ। आप सब लोगों ने YouTube पर देख ही लिया होगा। तो दोस्तों क्योंकि मुझे बड़ा टाइम लगता है और टाइम लगने के पीछे भी एक कारण है कि जब तक मैं उसकी सच्चाई तक नहीं पहुँचता, जब तक मैं उसके फैक्ट तक नहीं पहुँचता, तब तक मैं वो वीडियोज़ नहीं बनाता हूँ। और अब के सबसे ज़्यादा कमेंट्स जो हैं, तीन दिन के अंदर जो मुझे सबसे ज़्यादा कमेंट्स आए हैं वो यही है कि ShareChat पर क्या YouTube की लिंक डाल सकते हैं हम। तो भाई आज के टॉपिक पर हम इसी लिए बात करने वाले हैं और इसी मुद्दे को लेकर बात करेंगे कि ShareChat पर क्या आप YouTube के चैनल का जो लिंक है वो डाल सकते हो या फिर नहीं। तो दोस्तों ऐसे में मैंने बता ही दिया है, आप लोग जो लोग हमारे चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ में लेकर नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबा दे। तो दोस्तों आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। अच्छा, यहाँ पर देखा जाए तो भाई ShareChat पर आप जो भी वीडियोस बनाते हो वो ShareChat के कैमरे से बना रहे हो, अगर नहीं बना रहे हो तो ShareChat का कैमरा यूज़ कर लो दोस्तों, क्योंकि आपको बेनिफिट भी इससे है, अर्निंग भी इससे है और आपकी जो प्रोफाइल अच्छी होगी वो भी इसी के कारण होगी, क्योंकि इससे ही मेथड सब कुछ आपका होता है। चाहे वो आपकी व्यूज़ हो तो भी आपके ओरिजिनल कैमरे की वजह से जाएंगे, अगर आपके लाइक्स अच्छे बढ़ रहे हैं तो भी आपके कैमरे से जाएंगे, अगर आपके व्यूज़ और कैमरे से ShareChat पे जितने भी ट्रेंडिंग टॉपिक को हिट हो रहे हैं आपके, तो उसकी वजह है आपका यूज़ हुआ कैमरा, वो भी ShareChat का कैमरा। ये नहीं कि आपने मोबाइल कैमरे से वीडियो बनाई, उसको सेव कर ली, फिर ShareChat पर जाके उसको अपलोड कर दिया, ऐसा मत करना। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़, जैसे कि हम टॉपिक पर आ रहे थे तो टॉपिक हमारा यही था YouTube वाला। तो यहाँ YouTube वाला जो पार्ट है वो ये है कि अगर आपका YouTube चैनल है और अगर आपने YouTube चैनल पर कोई ऐसी वीडियोस बना रखी है जो ShareChat से रिलेटेड है, तो ही आप उस वीडियो का लिंक जो है आप ShareChat पे दे सकते हो। मतलब कभी ऐसा हो कि अगर आप मान लो, जैसे बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो ShareChat पर ज़्यादातर स्टेटस डालते हैं, लव का स्टेटस डाल दिया, शायरी वाला स्टेटस डाल दिया, इवन शायरी की इमेजेस डाल दी, तो क्या होता है कि उन लोगों का कहीं ना कहीं खुद का चैनल एक YouTube पर होता है। तो YouTube का अगर उनका चैनल है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप डाल सकते हो उसको, लेकिन ऐसा ना हो कि वो चैनल किसी और का हो और वो ब्रांडिंग चैनल हो और उस चैनल की लिंक आप अपने ShareChat पर डालें। तो ऐसे में जो ShareChat होता है वो समझ जाता है कि ये ऑलमोस्ट ट्रेंडिंग वाली चीज़ें YouTube से उठा रहा है और उसको उठाने के बाद डाल रहा है। अब ऐसे में होता क्या है, मैं आपको ये छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ, एक छोटा सा बड़ा समझाने की कोशिश करूंगा कि भाई होता क्या है। जैसे मान लो अभी एक टॉप ट्रेंडिंग है, जैसे मान लो एक सलमान खान की कोई एक न्यूज़ है और सलमान खान की एक ऐसी न्यूज़ है जो इस वक्त काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट हो गई, मतलब आग बन के निकल रही है, कुछ उसने ऐसा उल्टा सीधा बोल दिया। अब उस टॉपिक पर आप एक इमेज लेके कुछ बनाते हो कंटेंट, वो ShareChat पर डालते हो तो वो समझ में आता है। लेकिन सलमान खान की न्यूज़ चलाई आज तक वालों ने, एबीपी न्यूज़ वालों ने या बड़े बड़े चैनल ने, जिसने न्यूज़ उसकी काफ़ी मिलियंस में व्यूज़ कर गई। तो ऐसे में आप क्या करते हो कि आपने उसके बारे में कंटेंट लिखा, कंटेंट लिखने के बाद ऐड लिंक, जैसे आपने लिंक वो वाली वीडियो का डालते हो तो ऐसे में ShareChat समझ जाता है कि ये ऑलमोस्ट मिलियंस वाले लोग हैं जो उसको देख रहे हैं। तो कहीं ना कहीं वो लोग YouTube पर भी देख रहे होते हैं, वही सारी पब्लिक जो होती है, और वही पब्लिक जिसने ShareChat है, जो ShareChat पे है, वही पब्लिक उस वीडियो को देख के ये सोचती है कि यार मैंने YouTube पर भी देखा था, यहाँ पे भी देखा, आखिर है क्या, ये देखता हूँ। तो आपने कुछ ना कुछ कंटेंट में भी ऐसे लिखा होता है कि उसको वो प्ले करके देखे। तो ये छोटा सा फंडा ऐसा है जो ShareChat बहुत जल्दी समझ जाता है और आपको भी समझने की जल्दी है, तो ऐसी गलती ना करें। अगर आपका खुद का चैनल है और उस चैनल की लिंक अगर आप डाल रहे हो ShareChat पर तो कोई दिक्कत नहीं है, डजेंट मैटर। लेकिन ऐसा ना हो कि आप किसी बड़े ब्रांड का चैनल डाल रहे हो और उस चैनल की लिंक आप अपने ShareChat पर डाल रहे हो, तो ऐसा गलती बिल्कुल मत करना दोस्तों। I hope कि आप लोगों को ये चीज़ समझ में आई होगी, और अगर फिर भी कुछ क्वेरीज आपकी रहती हैं तो मुझे कॉमेंट करके ज़रूर बताओ दोस्तों। जैसी वीडियो लगी उस हिसाब से मेरे को वीडियो भी बता दो और वीडियो कैसी लगी लाइक ज़रूर कर देना वीडियो को दोस्तों। आज के लिए बस इतना ही, बाय।